Assalam walekum, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? और आज है Milad Un Nabi, तो आप सबको Milad Un Nabi Mubarak हो। और अभी शाम से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और घर में करवा रही हूँ मिलाद। और और नहीं बताऊंगी, व्लॉग में आप लोग देख लेना, क्योंकि मैं व्लॉग कंटिन्यू करने वाली हूँ। तो शाम से व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ, तो ये व्लॉग कंटिन्यू होगा रात तक और जो जो होगा आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो आप लोग व्लॉग में बने रहना और स्किप करके मत देखना कि हम लोग क्या करते हैं Milad Un Nabi के दिन घर को घर जितना भी साफ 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 सफाई रहे, मतलब घर जितना भी साफ रहे, फिर भी हम लोग को मन में ना संतुष्टि नहीं होता है। तो घर का जो साफ सफाई का काम है वो मैंने सुबह से चालू कर दिया है। और आज संडे है तो ख़ास बात वो है कि हड़बड़ी नहीं था कुछ काम में, तो सारा काम को मैंने सुबह से कर लिया है। और शाम में अभी मतलब दोपहर में आ, बिरयानी बना रही हूँ मैं, दम बिरयानी। तो बिरयानी का तैयारी वगैरह कुछ कर लिया है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है प्याज चॉप करना, बिरयानी होममेड मसाला, जैसे कि मैं बिरयानी का होममेड मसाला यूज़ करती हूँ तो वो बना लिया है। सारा काम हो चुका है, मतलब सिर्फ बिरयानी बनाना है। और अभी टाइम हो रहा है साढ़े चार, तो असर के बाद के टाइम है ये, हाँ असर के बाद के टाइम है। और तो अभी मैं किचन में जाऊंगी। सबसे पहले तो मैं चाय बनाऊंगी इनके लिए, इनको चाय दे दूंगी, हम लोग मतलब चाय पी लेंगे, फिर उसके बाद में बिरयानी बनाना स्टार्ट करूंगी। और घर का जो बेडशीट वगैरह है उसको सिर्फ चेंज करना है। और लगभग सारा काम एक बार मैंने सुबह में चेंज किया था, बट फिर भी वो थोड़ा सा मतलब आरूस इधर उधर चल के फिर के थोड़ा सा गंदा कर दिया, मतलब थोड़ा सा वो क्या बोलते हैं फैल गया है। तो तो चलो अपना काम स्टार्ट करते हैं।
बिरयानी का सारा तैयारी पहले से ही था, बस मैं अभी बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, शाम बोल सकते हैं, मतलब मगरिब के बाद के टाइम है, साढ़े पाँच अभी बज रहा है। तो मैं सोची बिरयानी पहले बना देती हूँ, तो ये बिरयानी दम पे रहेगा तो वो खाने में टेस्टी भी लगता है। और मिलाद स्टार्ट होगा ऐसा के बाद, तो उस टाइम मैं चुपचाप बैठ के मिलाद सुन पाऊँगी, इसलिए मैं सोची पहले बना देती हूँ। और मैं चाय वाय इनको दे दी। और अभी मैं चिकन मैरिनेट कर रही हूँ और आलू को भी मैंने बॉईल कर लिया है, इनको फ्राई करना है। और चावल को अभी फूलने नहीं दिया है मैंने, तो इंडिया गेट बासमती राइस से ही मैं बिरयानी बनाती हूँ, तो वो चावल को ज़्यादा देर तक ज़्यादा देर तक फुलाया नहीं जाता है, आधा घंटा पहले ही। तो जब तक चावल भी फूलेगा और आलू भी फ्राई होगा तब तक चिकन भी मैरिनेट हो जाएगा। तो इसीलिए चिकन को ही पहले मैं मैरिनेट कर रही हूँ। हालांकि मैंने ऐसे काम कर लिया है, जैसे कि अदरक लहसुन का पेस्ट बनाना और आलू को बॉयल भी कर लिया है, ये सब काम मैंने पहले से ही करके रखा है।
प्याज भी चॉप कर लिया है। तो ये यही सब काम में ज़्यादा टाइम लगता है, बिरयानी बनाने में उतना टाइम नहीं लगता है। और बिरयानी मसाला इनको भी मैंने तैयार कर लिया है। तो ये छोटा छोटा काम मैंने पहले से ही करके रखा है ताकि टाइमली सब कुछ हो जाए और हड़बड़ी ना हो इसलिए। और सुबह से मैं लगी हूँ घर को साफ घर का साफ़ सफाई में, तो वो तो हो चुका है। अभी सिर्फ मैं क्या करूँगी, घर में जो बेडशीट वगैरह है उनको चेंज कर दूँगी। और गुलाब जल और मीठा अतर मैं चिकन में चिकन मैरिनेट करते हुए टाइम ही मैं उसको ऐड करती हूँ। बस अभी ढक के इनको मैरिनेट करने के लिए रख दूँगी। और चावल भी बन गया है और चिकन भी बनने के लिए मैंने रख दिया है। तब तक देखिए मैं आंटी आई है, तो आप लोग पहचाने क्या वही आंटी जिनका घर में इफ्तारी पार्टी मनाया गया था और हम लोग को इनवाइट किया गया था, हम लोग गए थे। और वो उस वीडियो को आप लोग ने बहुत पसंद किया, बहुत प्यार दिया, बहुत अच्छा अच्छा कमेंट दिया, इसके लिए thank you. तो वही आंटी है और थोड़ी देर बाद ही मैं आप लोग से मिलवाऊंगी आंटी से। तो आंटी मेरा थोड़ा सा हेल्प भी कर दे रही है, तो अच्छा लगता है कोई हेल्प कर देता है और कम्प्लीमेंट मिलता है। कुछ कुछ बात भी करी हूँ, आंटी पूछ रही है कि चिकन में क्या क्या डाली हो, क्या बन कैसे बनाई तुम। एक्चुअली आंटी जो बिरयानी बनाई थी इफ्तारी पार्टी में, आप लोग को वो व्लॉग अगर नहीं देखे हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और एंड स्क्रीन में लगा दूँगी, देख लेना। तो उसमें ना आंटी जो बिरयानी बनाई थी वो हैदराबादी बिरयानी था शायद। तो आंटी वही पूछ रही है और मैं बना रही हूँ कोलकाता स्टाइल बिरयानी। तो वही आंटी पूछ रही है कि आ, चिकन में तुम आ, क्या डाली, क्या ऐड की और क्या क्या तैयार हो रहा है इस तरीके से। और फाइनली बिरयानी मेरा रेडी हो गया है, अभी दम लगा रही हूँ। तो मैं आंटी को ही बोली आंटी आप ही लगा दीजिए दम, अच्छा लगता है ना, कोई बड़े रहते हैं हमारे सामने, मेरा हेल्प करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस मैं बोली चलिए आंटी आप ही लगाइए दम।
और ये बिरयानी का दो ही लेयर मैं कर रही हूँ क्योंकि आ, ये जो बिरयानी का जो देगची है ना, तो ये थोड़ा सा बड़ा है, तो इसमें दो ही लेयर अच्छा लगता है, मतलब अच्छा जाता है दो लेयर।
अच्छा, ये मौलाना जी के लिए है। हाँ, ये मौलाना जी के लिए हम लोग बना बना रहे हैं रोटी, क्योंकि उन्होंने ना बिरयानी खाने के लिए मना कर दिए हैं, तो इसीलिए दाल। और उन्होंने, हम लोग पूछे थे तो उन्होंने खुद बोल दिए कि रोटी खाएं।
तो ये है बिरयानी का फाइनल लुक। दम लगाने के बाद ये बिरयानी बन के तैयार हो चुका है।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। अगले बार वाला फोटो का किया?
ये अरे मैं मैं ये ये तो मेरे दीदू मैं ये मेरे
Milad Un Nabi Mubarak हो।
अब सबको नबी मुबारक नांगर मुबारक
Milad Un Nabi मुबारक हो।
मुबारक हो।
हाथ क्यों हिलाया बाबू, हाथ क्यों हिलाया?
ठीक है, thank you, welcome.
और अभी मिलाद स्टार्ट हो चुका है, तो डाइनिंग हॉल पे मिलाद हो रहा है और हम लोग हैं इस रूम पे बैठे हुए हैं और मैं वहीं से वीडियो बना रही हूँ। तो उतना दूर से कुछ ख़ास वीडियो आया नहीं है और अच्छा भी नहीं लग रहा था क्योंकि मिलाद के टाइम चुपचाप मिलाद सुनना होता है। तो स्टार्टिंग में ही ये जो वीडियो बनाई हूँ मैं स्टार्ट मिलाद के स्टार्टिंग में बनाई हूँ, फिर उसके बाद मैं और वीडियो नहीं बनाई। और हम लोग इस रूम पे चुपचाप बैठे हुए चुपचाप बैठ के मिलाद सुन रहे थे। तो तभी मैं ट्राईपॉड में सेट कर दिया था फ़ोन को। पहले बच्चे लोग वहीं पे बैठ के मिलाद सुन रहा था, तो फिर बात वगैरह कर रहा था, इसीलिए डांट के भगा दिया था और इधर आ गया था हम लोग के पास। और अभी मिलाद हो चुका है और सिन्नी भी हम सबको बांट दिए। और इसके बाद अभी बन रहा है सैलेड। तो बिरयानी के लिए रायता तो पहले ही बना के रखे हैं और सैलेड को हम पहले बना के नहीं रखते हैं क्योंकि प्याज का स्मेल आ जाता है इसलिए। तो अभी हम लोग खाना वगैरह खा लेंगे और मौलवी साहब खाना वगैरह खा के चले गए हैं।
तो अभी सभी खाना वगैरह खा रहे हैं, तो जेंट्स लोग का पहले हो जाएगा, उसके बाद ही हम लोग खाएंगे, क्योंकि हम लोग को सर्व करना पड़ रहा था इसलिए। और ये जो वीडियो बना रहे हैं मेरे बेटा आरुष।
की कैसा बना है, कैसा बना है सब लोग बताओ। कोई बोलेगा नहीं क्या?
सबका खाना हो चुका है, हम लोग भी खा चुके हैं। तो हम लोग जब खा रहे थे तो उसका वीडियो हम नहीं बना पाए, फ़ोन का बैटरी लो था इसलिए। और अभी सब चाय पी रहे हैं।
खाली हो गया है।
फोटो फोटो बहुत है, खींचे ना पर हम लोग दोनों साथ में याद रखने नहीं, आप डाल देते हैं ना, याद रखने के लिए बहुत फोटो
फोटो थोड़ी डाल दे,
मम्मी चलो, पापा चल रहा है।
आज निकाल दो रे हमका चप्पल।
हम नहीं छुपाए थे।
मैं चप्पल, तो चप्पल।
कानून दो मेरा।
वो आवाज आ जाएगा आपका।
ठीक है, आवाज आ जाए, हम कुछ नहीं मना करेंगे, हम बोले डालिएगा, हम देख रहे बोल रहे हैं, फिर अगर डाल दिए ना, मना किए और डाल दिए तो फिर सोच लीजिएगा।
हाँ हाँ, क्या सोचेंगे बोल दीजिए। ऐसा वीडियो बनाए डालने के लिए ना बनाए।
तो हम फुला देते फुला देते फुला के
तो आंटी डालने के लिए बोले आप
हाँ आंटी का कोई ऑब्जेक्शन नहीं है।
खोलेगा और फिर तुमको देख हम फुला हम फुला छोड़ देगा।
आप तो कहीं ना रे जल्दी।
हम दे दे।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज नेक्स्ट डे है और ब्लॉग को मैं फिर से रीस्टार्ट कर रही हूँ। एक्चुअली कल इतना टायर्ड थी, मैं क्या बताऊँ आप लोग को। ब्लॉग को कंटिन्यू तो दूर का बात, ब्लॉग को एंड भी नहीं कर पाई, इतना नींद आ रहा था। आप लोग देख सकते थोड़ा मोड़ा लिपस्टिक काजल जो लगाई हूँ उनको भी मैंने रिमूव नहीं किया है, तो बस सो गई थी। तो अच्छा नहीं लगता है कोई भी ब्लॉग आधा अधूरा रहता है, उनको एंड नहीं कर पाए तो, तो अच्छा नहीं लगता है। तो मॉर्निंग में बस वही वीडियो को सिर्फ एंड करने के लिए, ब्लॉग को एंड करने के लिए मैंने स्टार्ट कर दिया है, रीस्टार्ट किया है ब्लॉग को। तो अभी अर्ली मॉर्निंग है, साढ़े छः टाइम हो रहा है। मैंने बिस्तर से उठा नहीं है अभी, बिस्तर पास में ही फ़ोन था तो मैं सोची चलो ब्लॉग को एंड कर देते हैं। और अभी मैं ब्रेकफास्ट बनाने के लिए जाऊंगी। तो ये जो ब्रेकफास्ट बनाने का जो ब्लॉग होगा ये ये ब्लॉग में मैंने ऐड नहीं करूंगी क्योंकि ब्लॉग बहुत लेंदी हो जाएगा। तो ये व्लॉग मैं नेक्स्ट व्लॉग में ऐड करूंगी, मतलब
मॉर्निंग से मैं नाइट का जो रूटीन होता है वो मैं व्लॉग बनाऊंगी आज, तो नेक्स्ट व्लॉग आएगा। और व्लॉग को एडिट भी करना है, एडिट कर पोस्ट करना है, तो बहुत सारा काम भी है। तो बस व्लॉग को एंड करती हूँ यहीं पे। और होप कि आप लोग को व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ फ्रेंड्स व्लॉग को एक लाइक कर दीजिएगा। आप लोग इतना कंजूसी मत करो व्लॉग को लाइक करने में, क्योंकि लाइक करना सब्सक्राइब करना फ्री है, उसमें एक भी पैसा नहीं लगता है। और आप लोग का एक लाइक से बहुत मन को खुशी होता है, मोटिवेट मिलता है, तो करिएगा ना लाइक, ठीक है। और मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, take care and thanks for watching.